अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Saliha Designer। आज की इस वीडियो में मैं आपको गर्ल्स के लिए बहुत ही खूबसूरत और न्यू स्टाइल में लॉन्ग frock की cutting और स्टिचिंग करना सिखाऊंगी। ये मैं 12 साल तक की बच्ची के लिए बना रही हूँ। आप इस मेथड को फॉलो करते हुए किसी भी एज के लिए बना सकते हैं। cutting से पहले आप इसकी मेजरमेंट्स देख लें। ये कपड़े को खोलते हुए हमने इसे एक बार डबल किया है क्योंकि सबसे पहले हमने बॉटम की cutting करनी है। व्यूअर्स, cutting से पहले मैं आपको बताती चलूँ, इस वीडियो में कुछ बारीकियां हैं जिसकी वजह से आपको बगैर स्किप किए वीडियो को देखना होगी ताकि कोई भी पॉइंट मिस ना हो जिसकी वजह से आपकी frock ख़राब हो जाए। और ये वाला फैब्रिक हमारा एक्स्ट्रा है जिससे हम योक तैयार करेंगे। बॉटम की लेंथ हमें 25 इंच तैयार करनी है। वन एंड हाफ इंच एक्स्ट्रा रखते हुए 26 एंड हाफ इंच पर हमने इसे अलग कर लेना है। इसके बाद मैं आपको घेर की चौड़ाई दिखाऊंगी। व्यूअर्स, बैक के घेर की चौड़ाई हमने 38 इंच रखी है। ये देखिए, मैंने चौक की मदद से निशान लगा लिया है ताकि आपको ये वाज़ेह नज़र आ सके। ये हमारा बैक पार्ट है। जो फ्रंट पार्ट है वो 4 इंच एक्स्ट्रा रखते हुए 42 इंच पर हमने इसे अलग किया है। बॉटम की लंबाई और चौड़ाई को हमने अलग कर लिया है। अब आप इसकी योक देखें। योक के लिए भी हमने फ्रंट पार्ट को 4 इंच एक्स्ट्रा रखा है। व्यूअर्स, योक की लेंथ हमने 11 इंच तैयार करनी है। 2 इंच एक्स्ट्रा रखते हुए 13 इंच पर इसकी लेंथ को हमने अलग किया है। व्यूअर्स, बैक योक की चौड़ाई हमने चेस्ट मेजरमेंट के हिसाब से रखनी होती है। चेस्ट हमने 16 इंच तैयार करनी है। 3 इंच एक्स्ट्रा रखते हुए तकरीबन हमने 19 इंच पर इसे कट किया है। और फ्रंट की योक हमने 4 इंच एक्स्ट्रा रखी है, जैसा कि हमने बॉटम के लिए 4 इंच एक्स्ट्रा रखा था। अब सबसे पहले हम बैक योक की cutting करेंगे। इसे हमने फोल्ड कर लिया है। तीरा हमने 12 एंड हाफ इंच तैयार करना है, तो इसका हाफ 6 इंच और 2 पॉइंट पर हम निशान लगाएंगे। सिलाई के मार्जिन के लिए हाफ इंच के गैप से एक और निशान लगाया है। अब तीरे की डाउन cutting के लिए हम इस तरह तिरछा निशान लगाएंगे। व्यूअर्स, आर्म होल के लिए भी हम सिक्स एंड हाफ इंच पर निशान लगाएंगे। ऊपर से सीधी लाइन लेते हुए यहाँ से राउंड शेप देंगे। चेस्ट हमने 16 इंच तैयार करनी है, इसका हाफ 8 इंच पर निशान लगाएंगे। व्यूअर्स, फिटिंग हमने 15 इंच तैयार करनी है, तो इसका हाफ सेवन एंड हाफ इंच पर निशान लगाएंगे। अब इन निशानों को मिलाते हुए हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। 1 इंच के गैप से एक और निशान लगाएंगे और फिर हम इसकी cutting कर लेंगे। इसी दौरान आप चेक कर लें, अगर मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल Saliha Designer को ज़रूर सब्सक्राइब करते हुए आल पर क्लिक करें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। अब मेजरमेंट के मुताबिक हमने कट भी लगा लिए हैं। बस ये योक को बिछाते हुए हमने सीधी साइड ऊपर रखी है, उल्टी साइड हमारी नीचे की तरफ है। राइट साइड से 3 इंच के गैप से हम एक निशान लगाएंगे और लाइन ड्रा कर लेंगे।
राइट साइड से हमने डबल बटन प्लेकेट तैयार करनी है, इसके लिए हमने थ्री इंच के गैप से निशान लगाया है। अब इस फैब्रिक को हम इसी निशान के ऊपर रखेंगे और सेंटर से कट कर लेंगे, जैसा कि हम सिंपली योक के सेंटर से बटन प्लेकेट के लिए कट करते हैं। अब सेम इसी तरीके से हम फ्रंट के बॉटम की भी cutting करेंगे। राइट साइड से हमने निशान लगाना है उसके लिए भी। ये आप देख रहे हैं फ्रंट के बॉटम के भी राइट साइड से हमने निशान लगाया हुआ है, जैसा योक की राइट साइड से निशान लगाया था। ये याद रहे हमने बॉटम को भी सीधी साइड बिछाया हुआ है। इसके बाद हमने इसी कपड़े को इसी निशान के ऊपर रखना है और सेंटर से कट कर लेना है। व्यूअर्स, ये मैंने cutting का आपको तरीका बताया है। बाकी सेंटर से जैसे नॉर्मली बटन प्लेकेट हम तैयार करते हैं, इसी तरह बटन प्लेकेट सेंटर से तैयार होगी। अब हमने बाजू की cutting करनी है। बाजू हमने ट्वेंटी एंड हाफ इंच तैयार करनी है। सिलाई और cutting का मार्जिन रखते हुए twenty two and half inch पर हमने इसे अलग कर लिया है। पफ वाले स्लीव्स तैयार करने के लिए पाँच से छः इंच नीचे की तरफ निशान लगाना होता है, तो हमने सेवनटीन इंच पर निशान लगाया है। अब ये देखें, यहाँ से टू इंच का गैप रखते हुए बिल्कुल हमारी सीधी लाइन ड्रा होगी। उसके बाद हमने शेप देना स्टार्ट करनी है। ऊपर की तरफ इसे लेके जाएंगे। मोरी का साइज़ अपनी मेजरमेंट के मुताबिक रखें। एक इंच सिलाई का मार्जिन रखते हुए निशान लगाएंगे। अभी इन निशानों को फॉलो करते हुए हम cutting कर लेंगे। गले की cutting के लिए पेपर पट्टी को हमने इस तरह फोल्ड कर लेना है। थ्री एंड हाफ इंच के गैप से निशान लगाएंगे। डीप लेंथ के लिए भी हम थ्री एंड हाफ इंच के गैप से निशान लगाएंगे। इस तरह लाइन ड्रा करते हुए एक बॉक्स बना लेंगे और राउंड शेप देते हुए गले की cutting करेंगे। व्यूअर्स, ये पेपर पट्टी के ऊपर गले की चौड़ाई हमने थोड़ी सी ज़्यादा रखी है, क्योंकि हमने बटन प्लेकेट वाली जगह से इस गले को हल्का सा फोल्ड करना होता है, इसलिए चौड़ाई ज़्यादा रखी है। तो नॉर्मली जो हमारी चौड़ाई होगी वो तकरीबन सिक्स इंच और वन पॉइंट के आसपास होगी। ये देखें, गले की cutting कर ली है। अब हम इसे प्रेस करेंगे। व्यूअर्स, अब हमने स्टिचिंग करनी है, तो स्टिचिंग के लिए हमने योक और बॉटम को बिछा लिया है ताकि आपको वाज़े तौर पर बता सकें कि किस तरह रखते हुए हमने इसे वो करना है, स्टिच करना है। तो ये देखें, राइट साइड से दोनों तरफ से हमने थ्री थ्री इंच का गैप का निशान लगाया हुआ है। अब हम इन दोनों को बराबर करेंगे और सेंटर से बटन प्लेकेट तैयार करेंगे। बटन प्लेकेट तैयार करने से पहले इन दोनों को आपस में मिलाते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। ये देखें, दोनों को हमने सिलाई लगा ली है। अब इस तरह सीधा करेंगे और यहाँ से हमारी बटन प्लेकेट तैयार होगी। व्यूअर्स, ये बच्ची का frock बना रही हूँ, इसलिए मैंने बटन प्लेकेट की चौड़ाई थोड़ी कम रखी है। अगर आप यंगर्स के लिए बनाना चाह रहे हैं तो उसके लिए आप बटन प्लेकेट की चौड़ाई थोड़ी ज़्यादा रखेंगे, वो प्यारी लगती हैं। तो उसके लिए भी आपको वही थ्री इंच के गैप से ही निशान लगाना होगा।
हमारी पट्टी कम होने की वजह से थोड़ा सा कपड़ा हमारा बचेगा तो हम उसे कट कर लेंगे। ये देखें, दोनों तरफ से हमने बटन प्लेकेट तैयार कर ली है। अब जहाँ पर हमारी योक थी, इन दोनों को आपस में मिलाते हुए सिलाइयों को आपस में मिलाएंगे। यहाँ से बराबर करते हुए इंची टेप को रखेंगे। 14 इंच पर हम एक निशान लगा लेंगे। यहाँ तक हमने सिलाई लगानी है और नीचे से नीचे से जो हमारी ओपन स्लिट है इसे बंद कर लेना है। सिलाई हमारी पहले वाली सिलाई के बिल्कुल पास पास लगेगी ताकि नीचे की तरफ से भी वो सिलाई नज़र ना आए। ये देखें, अब हम इसे खोलेंगे और ये आप देख रहे हैं एक बार फिर हमारी ये बटन प्लेकेट फोल्ड हो चुकी है और इस तरह मैंने आपको निशान लगा के दिखाया है। इसी निशान को फॉलो करते हुए हम यहाँ से सिलाई को टर्न लेंगे। व्यूअर्स, ये राइट साइड वाली जो बटन प्लेकेट है ये हमारी डबल फोल्ड हो चुकी है, ये आप देख रहे हैं, तो इसलिए हमें कपड़ा एक्स्ट्रा चाहिए इसमें। देखें व्यूअर्स, बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से हमने बटन प्लेकेट तैयार कर ली है। अब इन दोनों को हम बराबर करेंगे और योक की हमने cutting करनी है। बैक योक को बटन प्लेकेट के हाफ हिस्से तक रखेंगे और cutting करेंगे। यहाँ से डाउन cutting भी करेंगे। व्यूअर्स, अब ऊपर वाले पार्ट को हम हटा लेंगे। ये आप देख रहे हैं, वैसे तो हमारी सिंपली यहाँ से सिलाई लग जाएगी। अगर फिर भी आपको कोई इश्यू है, थोड़ा सा एक साइड से कपड़ा कम हो रहा है तो हम यहाँ से हल्का सा जोड़ भी लगा सकते हैं। वैसे कोई इतनी प्रॉब्लम नहीं है, इजीली हमारा हाफ इंच मार्जिन हो रहा है जो सिलाई में आएगा। लेकिन फिर भी अगर आप यहाँ से जॉइंट लगाना चाहें तो इस तरह लगा सकते हैं। अब हम फ्रंट आर्म होल की एक्स्ट्रा cutting करेंगे। cutting और स्टिचिंग की बेहतरीन वीडियोज़ के लिए आप मेरे चैनल Saliha Designer को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अब जी आएगी इसकी बॉटम की बारी। व्यूअर्स, ये frock मुश्किल नहीं है, लेकिन थोड़ी सी समझने की ज़रूरत है। अगर समझ जाएंगे तो बहुत इजी रहेगा। ये देखें, जो कपड़ा हमने एक्स्ट्रा रखा था, कुछ कपड़ा हमारा फोल्ड हुआ है और किस थोड़े से कपड़े को हमने यहाँ से कट कर लिया है। अब हमने योक और बॉटम को आपस में जोड़ते हुए गैदरिंग करनी है, तो इसके लिए हम बॉटम को नीचे की तरफ करेंगे और ये देखें इस तरह, चाहें तो हाथ से चुनट दें, चाहें तो धागे वाली चुनट देते हुए इस तरह दोनों साइडों से हम गैदरिंग कर लेंगे। ये देखें फ्रेंड्स, ये दोनों साइडों से हमने गैदरिंग कर ली है और जो हमारी बटन प्लेकेट थी इसी के ऊपर भी हमने एक रफ स्टिच कर लिया है ताकि ये आपस खुले नहीं और मिली रहे, ताकि इजीली हम frock तैयार कर सकें। इसके बाद हमने गले की cutting के लिए निशान लगाना है।
बैक पार्ट को भी हमने रखा है बराबर थ्री इंच के आसपास से हम इस तरह निशान लगा लेंगे चौड़ाई के लिए। यहाँ एक कट भी लगा लेंगे। इसी कट को फॉलो करते हुए हमने बुकरम के गले को भी स्टिच करना है। पहले ये एक्स्ट्रा फैब्रिक को फोल्ड करते हुए यहाँ से हम स्टिच कर लेंगे। अब इसको डबल करते हुए सेंटर से कट लगाएंगे। व्यूअर्स, जो हमने ये कट लगाए हैं इसी कट के ऊपर हमने बुकरम वाले पार्ट को रखना है। बिल्कुल बुकरम के किनारे से हम ये सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। बिल्कुल पेपर पट्टी के साथ साथ हम ये सिलाई लगाते हुए आएंगे। व्यूअर्स, जहाँ पर हमारी बटन प्लेकेट है यहाँ पर हमारा गला थोड़ा सा बढ़ रहा है जो हम नीचे की तरफ फोल्ड करेंगे। अब दूसरा पार्ट रखने के लिए भी ऊपर की तरफ जो हमने कट लगाया था बुकरम को उसी के पास रखेंगे। यहाँ से जो एक्स्ट्रा गला हो रहा है इसे हम नीचे की तरफ फोल्ड कर लेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और अच्छे अच्छे कमेंट्स किया करें ताकि हमारी हौसला अफजाई होती रहे और हम मज़ीद अच्छी से अच्छी वीडियो बना सकें। ये देखें, एक्स्ट्रा फैब्रिक की cutting करते हुए हाफ इंच मार्जिन रखेंगे। जहाँ से गले की राउंड शेप है हल्के हल्के तिरछे कट लगा लिए हैं। अब हम इसे पलट लेंगे। व्यूअर्स, ये पलटने से पहले आप इसे प्रेस भी कर सकते हैं, लेकिन हम नीचे वाले गले को फॉलो करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। और ये आप देख रहे हैं यहाँ एंड से एक्स्ट्रा हो रहा था उसे हमने अंदर की तरफ फोल्ड कर लिया है, क्योंकि हमने डायरेक्ट ही मार्जिन रखा था फोल्ड करने के लिए। यहाँ से सिलाई को पक्का करेंगे। अब इसके दूसरे पार्ट को भी इसी तरह फोल्ड करते हुए अंदर की तरफ दबा लेंगे और सिलाई लगा लेंगे। ये सिलाई हमने लगा ली है। अब बैक गले को रेडी करेंगे। बैक गले की चौड़ाई में के लिए जो हमने निशान लगाया था वो सेम निशान है, राउंड शेप देंगे। अगर आप डीप लेंथ देखना चाह रहे हैं तो डीप लेंथ तकरीबन पौने तीन इंच के आसपास है, ढाई इंच से टू इंच एक्स्ट्रा है। यहाँ पर हम कट करेंगे। तिरछी हमने उरेब शेप में एक स्ट्रिप की cutting की हुई है, उसी स्ट्रिप को ऊपर रखेंगे और इसी तरह एक पाँव के मार्जिन से सिलाई लगाते हुए जाएंगे। एक्स्ट्रा स्ट्रिप की हम cutting कर लेंगे और इसी के ऊपर किनारे की हम एक और सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई लगाने के बाद फ्रंट और बैक के शोल्डर को आपस में मिलाते हुए हम सिलाई लगाएंगे। ये देखें, बैक गले की स्ट्रिप को हमने खोल के रखा हुआ है, उसी के ऊपर किनारे पर रखते हुए फ्रंट गले को हम सिलाई लगा लेंगे। ये सिलाई लगाने के बाद आप बैक गले को हम इस तरह फोल्ड करेंगे। आप चाहें तो इसे हैंड स्टिच कर सकते हैं, चाहें तो इस तरह सिलाई भी लगा सकते हैं। ये सिलाई लगाते हुए हम गले को नीट कर लेंगे।
ये देखें एंड से भी बहुत नीट हो चुका है। अब हम बैक की योक और बॉटम की गैदरिंग को आपस में मिलाते हुए सिलाई लगा लेंगे। व्यूअर्स, ये बैक साइड की भी हमने गैदरिंग कर ली है। इसके बाद बाजों को रेडी करना है। पफ स्लीव्स तैयार करने के लिए इसके हाफ हिस्से से हम ये चुनट देना स्टार्ट करेंगे। ये देखें, एक प्लेट हमने दी है, बारीक है, दूसरी ज़रा चौड़ी देंगे और जहां सेंटर में कट लगाया था वहां पर इस प्लेट को लेकर आएंगे। अब इसकी दूसरी साइड वाली प्लेट का रुख भी हम सेंटर की तरफ करेंगे और सिलाई लगा लेंगे। वीवर्स, ये कपड़े की चौड़ाई ज़्यादा नहीं थी, इस वजह से गैदरिंग हमारी ज़्यादा नहीं आई, लेकिन यहाँ पे बहुत ही प्यारी पफ स्लीव्स वाली लुक आ जाएगी जो बहुत ही अच्छी लगेगी। ये देखें, दूसरी भी हमने बारीक प्लेट यहाँ दे दी है। अब आप इसकी फाइनल लुक देखें, कुछ इस तरह से इसकी शेप आएगी। इसके बाद जो चेस्ट मेजरमेंट के लिए हमने कट लगाया था उसी कट से हाफ इंच एक्स्ट्रा रखते हुए हम ये बाजू लगाना स्टार्ट करेंगे। सेंटर को सेंटर से मिलाएंगे। जो सेंटर में हमारी प्लेट थी, शोल्डर के सेंटर को बिल्कुल बराबर करना है और यहाँ सिलाई लगा लेनी है। सेम इसी तरीके से हम दूसरा बाजू को भी रेडी कर लेंगे। अब आप ये देख रहे हैं, इसकी लुक कुछ इस तरह से आएगी जो बहुत ही अच्छी लग रही है। व्यूअर्स, अब मैं आपको ये frock कंप्लीट करके दिखाऊंगी। ये देखें जी, मैंने frock तैयार कर लिया है। दोनों बाजों को रेडी करते हुए घेर की भी हमने बारीक सिलाई लगा ली है। बहुत ही प्यारा ये frock तैयार हो चुका है। यहाँ पर हमने काज कराते हुए बटन लगाए हैं। व्यूअर्स, एक काज कराया है, साथ में दूसरे बटन को अटैच कर लिया है। बहुत ही खूबसूरत हमारा ये frock रेडी हो चुका है। I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, फ्रेंड्स को शेयर करें, मेरे चैनल Saliha Designer को सब्सक्राइब करते हुए आल पर क्लिक करें। इससे हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। अब तक के लिए इतना ही, नई वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।